अपने WhatsApp ओपन करने के बाद अगर storage is full ये प्रॉब्लम आ जाए, जैसे कि यहाँ पे आप देखिए WhatsApp जैसे हमने ओपन किया यहाँ पे storage is full ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो इस वीडियो को देख लीजिएगा। क्या आपका भी WhatsApp ओपन करते वक्त ये इशू आ रहा है, ये प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसको कैसे आप हटा सकते हो, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके कैसे आप अपने WhatsApp को ठीक कर सकते हो, मैं आज के इस वीडियो में आप सबको पूरा स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल दिखाने वाला हूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ, इस वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो गाइज इस प्रॉब्लम को सबसे पहले मैं बता दूं कैसे सॉल्व करना है। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको नीचे दिखाई देगा गो टू सेटिंग, आपको गो टू सेटिंग पे जाना है, ठीक है। और यहाँ पे जाने के बाद आपको दिखाई देगा यहाँ पे आपको ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, मैनेज स्टोरेज पे आपको क्लिक कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हो कि आपका कितना स्टोरेज है और कितना फुल हुआ है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं मेरा जो है स्टोरेज फुल हो चुका है, यानी कि मेरा जो फ़ोन मेमोरी है बिल्कुल ही लोड हो चुका है। मेरा फ़ोन पर जो है अभी इमेज या तो वीडियो ऑडियो रखने के लिए जगह ही नहीं है, क्योंकि ये सभी के सभी फुल है। यहाँ पे आप देखिए, तो WhatsApp पे ये बेसिकली प्रॉब्लम आने का मेन जो रीज़न है मैं आप सबको बता दूं, आपका मोबाइल फ़ोन का स्पेस फुल हो जाता है, यानी कि आपका मोबाइल फ़ोन का जितने भी यहाँ यहाँ पे जितने भी जीबी रहता है उतने फुल हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे ये मोबाइल फ़ोन जो है चौंसठ सिक्सटी फोर जी बी का यहाँ पे उसका जो है मतलब वो है मेमोरी है, फ़ोन मेमोरी, ठीक है। यहाँ पे देखिए तो sixty three point nine six तक फुल है, लगभग आप कह सकते हो कि पूरा फुल है, थोड़ा कम है, ठीक है। तो इसीलिए जो है WhatsApp पे प्रॉब्लम आ रहा है, या तो बार बार ये वाला भी प्रॉब्लम आएगा, ठीक है। ये वाला जो दोस्तों देखिए ऐसे तरह इशू आएगा, यहाँ पे दिखाई देगा स्पेस is running out, ये भी आएगा। इसका मेन रीज़न ये है कि आपका ये स्टोरेज फुल हो चुका है। इसको परमानेंटली आप सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है मैं बता दूँ आपको। आपको बैक आ जाना है एक बार, ठीक है, बैक आना है आपको। WhatsApp पे जाने के बाद अगर फिर भी ये प्रॉब्लम दिखाई दे, देखिए, तो आपको एक बार बैक करना है और आपको जाना है अपनी प्ले स्टोर पर। आप ट्रिक को आप जो है अप्लाई कीजिएगा। आप जाइए अपने प्ले स्टोर पर और यहाँ पे जाने के बाद आपको टाइप करना है, आ, वो आपको टाइप करना है WhatsApp. तो गाइस यहाँ पे आपको टाइप करना है WhatsApp. WhatsApp टाइप करने के बाद आपको आ, मतलब सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको ये वाला WhatsApp दिखाई देगा। अगर आपका WhatsApp अपडेट पर पड़ा है तो उसको अपडेट कर दीजिएगा। अगर अपडेट नहीं है तो आप अपडेट कर दीजिएगा। अगर अपडेट ऑलरेडी है तो अच्छी बात है। अभी जो है आपके मोबाइल फ़ोन से जो चीज़ आपका काम का नहीं है, जो ऐप्स, उसको डिलीट कर दीजिएगा, ठीक है। ज़्यादातर क्या होता है, जो हमारा मोबाइल फ़ोन पर कुछ बेकार ऐप्स रहता है, ठीक है, जिसको हम यूज़ ही नहीं करते हैं, जिसके चलते हमारा जो है फ़ोन मेमोरी बिल्कुल लोड हो जाता है, फ़ोन मेमोरी फुल हो जाता है। इसी के कारण कभी-कभी ये प्रॉब्लम आ जाता है।
या तो आप अपने मोबाइल फ़ोन से कुछ इमेज, फ़ोटोज़, वीडियोज़ वगैरह डिलीट कर लीजिएगा जो बेकार सब पड़ा है आपकी फ़ाइल पे। तो आप अभी के अभी अपनी गैलरी पे जाइए, जो भी आपका पुराने चीज़ें हैं यानी कि वीडियोस, ऑडियोज़, फ़ोटोज़ बेकार का चीज़ है उसको डिलीट कर लीजिएगा। और डिलीट करने के बाद देखिएगा आपका ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा और आगे ये प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो गाइज़ फाइनली जो है मैं अपने मोबाइल फ़ोन से कुछ वीडियोस, ऑडियोज़, फ़ोटोज़, ऐप्स वगैरह डिलीट कर दिया जो मेरा काम का नहीं है। और अभी मैं WhatsApp पे आता हूँ, देखिए ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो ऐसे तरह जो है आप भी अपने WhatsApp का इस प्रॉब्लम को आप हंड्रेड परसेंट सॉल्व कर सकते हैं। और जो सोल्यूशन बताया है मैंने ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ये ट्रिक है, हंड्रेड परसेंट वर्किंग सोल्यूशन है। अगर आपका भी WhatsApp पे ये ऐसे तरह कोई भी प्रॉब्लम आ जाए तो इस वीडियो के ज़रिए मैंने जो प्रोसेस बताया सेम प्रोसेस कीजिएगा, ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। I hope इस वीडियो के माध्यम से आपने जान लिया कि इस प्रॉब्लम क्यों आता है, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो आप, आप वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स पे कह सकते हैं। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।